नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है sumit rathi, आप सभी का स्वागत करता हूं मैं। अच्छा दोस्तों, यूपीएससी की तैयारी जो ना एक बहुत कॉम्प्लेक्स प्रोसेस होती है। इसके अंदर में हम बहुत छोटी-छोटी चीजें और बहुत जो हमारी रेगुलर तैयारी है उनका मतलब हमें एक सामंजस्य बनाना पड़ता है। हमने कुछ पढ़ा और हम भूल गए, कुछ इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन थी किसी वीडियो में देखा और हम भूल गए, वो एक दिक्कत होती है। तो देखो, आपके लिए जो मेरी कमिटमेंट है उसमें कभी कोई कमी रही नहीं है और उसी कमिटमेंट को मैं फिर से दिखाने दोबारा से आ गया हूं आप लोगों के लिए। मेरी जो वीडियो की इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है, किसी वीडियो के अंदर क्या इंपॉर्टेंट है, तो उसको मैं काट के आपके सामने लेके आऊंगा, वो बाइट्स मैं आपके साथ शेयर करूंगा ताकि आपको पूरा वीडियो दोबारा ना देखना पड़े। सो ये अगेन मेरा जो कमिटमेंट है आपके प्रति, तो ये उसका एक प्रमाण मैं देना चाहता हूं, मैं और कुछ आपके लिए करना चाहता हूं। सो दोस्तों प्लीज इन चीजों को लाइक कीजिएगा, इनको शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ। जितना प्यार आपने मुझे दिया इनको भी, इन वीडियोस को भी इतना प्यार दीजिएगा। एंड साथ साथ दोस्तों एक और इंपॉर्टेंट बात, अगर आप मेरे साथ मिलके यूपीएससी को एक साल में क्रैक करना चाहते हैं तो मैं आपको अश्योरेंस दे रहा हूं, हम करके दिखाएंगे। और उसके लिए आप जुड़िए अनअकैडमी के साथ में प्लस कोर्स में। तो प्लस कोर्स में जब आप एनरोल करें तो बात कर लीजिएगा, सिंपल बोल दीजिएगा कि आप कोड यूज करना चाहते हैं SUMIT10। SUMIT10 code जब आप यूज करेंगे दोस्तों SUMIT10, तो आपको मिलेगा मेरा गाइडेंस। पूरी यूपीएससी की तैयारी में आप मेरे साथ रहोगे, मैं खुद आपको गाइड करूंगा इस यूपीएससी की तैयारी में और इंश्योर करेंगे कि विद इन 1 ईयर हम इस अनअकैडमी, इस यूपीएससी के एग्जाम को क्रैक कर सकें। साथ ही साथ आप सभी बच्चों से निवेदन करूंगा, मेरे टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ जाइएगा। टेलीग्राम चैनल आपको पीछे दिख रहा है, इससे भी जुड़ जाइएगा दोस्तों। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।
टॉपिक है हमारा jengjal drone station. ये दिख रहा है drone है आपको। यार मेघालय जो है असम के ऊपर है, नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट है, आपको पता है। मेघालय के अंदर में कई सारे स्टेट्स ऐसे हैं, basically they are the hilly state, पहाड़ी क्षेत्र है, जहां पर ना कोई कम्युनिकेशन फैसिलिटीज है, ना ही कोई ट्रांसपोर्ट फैसिलिटीज है, है ही नहीं, ना मात्र की भी है, जीरो। ठीक है, कई कई एरिया तो ऐसे हैं जो सिर्फ पैदल जाके ही आप पहुंच सकते हो, वहां पे कोई सड़क वड़क कुछ कुछ भी नहीं है। ठीक है, अब वहां पर किस प्रकार से हेल्थ सर्विसेज जाए, सोचो आप, वहां से blood sample, primary health care facilities जो है वो कैसे काम करें, कैसे वहां तक दवाई पहुंचाई जाए, है ना, कैसे वहां पे जो ब्लड सैंपल होते हैं उनकी रिपोर्ट आए, कैसे ब्लड सैंपल जाए, क्योंकि कोई फैसिलिटी है ही नहीं उनको। बहुत ऐसे एरिया है, वेस्ट खासी डिस्ट्रिक्ट के ऐसे हिली एरिया हैं जहाँ पे आप पहुँच ही नहीं सकते। तो यहाँ पे इमरजेंसी सर्विस डिलीवरी के लिए हमने एक पायलट प्रोजेक्ट किया था 2021 में। हमने कहा था यार ठीक है, वैसे नहीं जा सकते तो उड़ के तो जाया जा सकता है ना, drone से भेज सकते हैं। तो वो प्रोजेक्ट हमारा सक्सेसफुल रहा था। उसी के माध्यम से अब हमने एक और यहाँ पे drone station बना दिया है। कहाँ पर दोस्तों? आपका jengjal drone station. तो यहाँ से drone उड़ेगा और ये drone दिन के अंदर आठ, पाँच से आठ बार उड़ेगा, दवाइयाँ, ब्लड सैंपल वगैरह इधर से उधर। तो इससे जो कनेक्टिविटी है इस एरिया की, जो हार्ड टू रीच एरिया है, वो कनेक्ट हो जाएंगे। पहाड़ी वाले क्षेत्र जो है ना, वो कनेक्ट हो जाएंगे। सो मेघालय जो है उसने अपना पहला drone station जो है हेल्थ केयर सर्विस डिलीवरी के लिए ओपन कर दिया है। ठीक है, कहां पर है ये? ये आपका पेडल डोबा जो है Primary health centre at Pedaldoba, which did not have an telecom or transport connectivity until last year, is scheduled to receive the first delivery of medical by the drone. तो यहाँ दवाइयाँ जो हैं इससे drone से क्या की जाएगी दोस्तों, आपका डिलीवर की जाएगी। Meghalaya to unveil first drone station to health care services. Meghalaya स्वास्थ्य सेवा वितरण के लिए पहली drone station का अनावरण करेगा। A pilot project was, uh, was accordingly undertaken and drone were flown on November 26 2021। तो 26 नवंबर 2021 को एक drone उड़ाया गया था दोस्तों, एंड सिविल हॉस्पिटल से तो टू पीएचसी जो प्राइमरी हेल्थ केयर सेंटर है उनकी तरफ, in the state West Khasi district, जो वेस्ट खासी डिस्ट्रिक्ट है उसकी तरफ हमने दो drone उड़ाए थे। 26 नवंबर 2021 की मैं बात कर रहा था, और एक पायलट प्रोजेक्ट था, बहुत अच्छे से इसने काम किया था, उसी के बाद में हम ये काम कर रहे हैं। ये जो drone था, it has been station, the drone station has been built at the sub divisional hospital in Jengjal. तो जेंगजाल के अंदर में जो सब डिविजनल हॉस्पिटल है वहां पर ये drone station हमने बनाया है। ये उनहत्तर किलोमीटर पड़ता है दोस्तों, कहां से? पेडलडोबा जो है, जो पेडलडोबा नामक जगह है उसे 69 किलोमीटर पड़ता है, and 32 kilometre from Tura the district headquarter जो है यहाँ पे, and the largest town of Meghalaya western half. Meghalaya का जो पश्चिमी हिस्सा है उसका सबसे बड़ा टाउन है टूरा जिसको बोलते हैं, तो उससे 32 किलोमीटर दूर पड़ेगा जेंगाजल, ठीक है, आपका जे, आपका जेंगजल। और 69 किलोमीटर कहाँ से पड़ता है दोस्तों आपका यहाँ पे सब डिविजनल हॉस्पिटल जो है वहां से। 5 टू 8 drone फ्लाइट्स जो हैं वो पर डे ऑपरेट होंगी, पांच या छः, अच्छे पांच से आठ बार ये उड़ान भरेगा दोस्तों, डिमांड जैसी होगी उसी के आधार पर। मेडिसिन जो है would be delivered by the Vertiplane X three, तो वर्टीप्लेन एक्स थ्री के माध्यम से सारी की सारी जो मेडिसिन है वो डिलीवर की जाएगी। कस्टमाइज drone है ये, ठीक है, तो इस कस्टमाइज drone के माध्यम से तो ये सारी की सारी दवाइयां जो हैं डिलीवर की जाएगी। The Meghalaya government decided to capitalise on liberalise drone rule. आपको पता है सरकार ने, मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन ने 2021 में drone रूल को बहुत लिबरलाइज कर दिया था, हमने आसान बना दिया था। तो मेघालय गवर्नमेंट चाहती है कि उन्हें उसका फायदा उठाया जाए और इसीलिए उन्होंने ये नया ट्रांसपोर्टेशन, ये नया जो है ये सब किया है। The drone station would run routine and emergency delivery of vaccine. भाई रूटीन तो चलेगा ही चलेगा, कभी कुछ इमरजेंसी में डिलीवर करना हो, कोई दवाई करनी हो, कोई डायग्नोस्टिक सैंपल देना हो, ब्लड यूनिट देनी हो, ठीक है, तो मेडिकल सप्लाई तुरंत यहां से क्या हो पाएंगी दोस्तों, यहां पे पहुंच पाएंगी, ठीक है। Health care facility in the state West Khasi Hill district, ये इसका मुख्य उद्देश्य है। Many of these are does not have transport और कम्युनिकेशन फैसिलिटी में बता दिया। इस वेस्ट खासी डिस्ट्रिक्ट के अंदर में बहुत सारे ऐसे जगह हैं जहां पर कोई कम्युनिकेशन या ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी नहीं है, तो ये उसमें हेल्प करेगा। कवरेज की बात करता हूं तो अभी दोस्तों देखो पहला फेज है, वैसे कुल मिला के 25 प्राइमरी हेल्थ सेंटर हैं जो हम इन drone से कवर करने वाले हैं। ये पहला फेज है, इसमें हम पहले 5 ही सेंटर को टारगेट करेंगे, 20 सेंटर हम अगले फेज में लेके आएंगे, नेक्स्ट फेज में 20, बट अभी के लिए हम कितने रख रहे हैं दोस्तों, 5। The remaining 20 facilities would be finalized after the ongoing sites recognizance is complete, officially said. एक बार जब हम पहचान कर लेंगे ना, फिर बाद में जो 20 और जो है हमारे फैसिलिटीज है उनको भी हम जोड़ देंगे इससे। There are plan to set up similar drone station at strategic location elsewhere in the state. हम और भी जगह सोच रहे हैं कि राज्य के अंदर हम और भी कहीं बनाएंगे। हमारा प्रयास ये है कि जो मेघालय के अंदर में रूरल एरिया में जो उनासी परसेंट लोग रहते हैं उनकी प्राइमरी हेल्थ केयर तक फैसिलिटीज जो है, ठीक है, उनकी पहुंच बन सके, वहां दवाइयां पहुंचाई जा सके, ये हमारा क्या है दोस्तों उद्देश्य है।